अस्सलाम वालेकुम जी। In this lesson we are going to learn कि raster ऑब्जेक्ट्स को vector ऑब्जेक्ट्स में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है और image trace का ऑप्शन कैसे यूज़फुल है इस सिनेरियो के लिए। So let's have a look on it. तो जी illustrator में मेरे सामने इस वक्त दो ऑब्जेक्ट्स हैं, एक है raster ऑब्जेक्ट और एक हमारे पास है vector ऑब्जेक्ट। अगर हम raster ऑब्जेक्ट को जूम इन करें, so raster object is made up of pixels और vector object is made up of points. तो आप इसको कितना भी जूम इन कर लें, 64,000% पे जाके भी आपको इसके जो एजेस हैं वो शार्प नज़र आएंगे as compare to the raster objects. तो illustrator में आप जितनी भी ड्राइंग्स बनाते हैं, जैसा कि आप कोई सर्कल ड्रॉ करते हैं, आप कोई टेक्स्ट राइट करते हैं, और ये सारा कुछ पॉइंट से मिल के बनता है and you can call them as vector. इसके अलावा अगर आप फोटोशॉप में जाके कोई सर्कल ड्रॉ करते हैं, आप कोई टेक्स्ट राइट करते हैं, सो वो पिक्सल से मिल के बनेगा and you can call them raster objects. ठीक है, तो यहाँ पे हम raster को vector में कन्वर्ट करते हैं। मैं इस raster ऑब्जेक्ट पे क्लिक कर रहा हूँ, इस इमेज पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे ऊपर जो डॉक है इसके अंदर आपको एक image trace का ऑप्शन नज़र आएगा और अगर आप इस एरो पे क्लिक करें तो आपको यहाँ पे मल्टीपल मज़ीद ऑप्शंस भी नज़र आएंगी। तो मैं इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन कर रहा हूँ और इसके बाद मैं क्लिक कर रहा हूँ image trace के ऊपर। तो इसने थोड़ा सा टाइम लिया और उसके बाद हमारे raster ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट कर दिया है vector ऑब्जेक्ट के अंदर। सो कैसे पता चलेगा, इसको जूम इन करते हैं और let's give it a zoom 64,000% और यहाँ पे आपको जिसका एज है वो बिल्कुल शार्प नज़र आएगा। अब क्योंकि ये हमारे पास एक vector ऑब्जेक्ट है, इसके पॉइंट्स को यहाँ से एक्सपैंड कर लेते हैं। ठीक है, इसको अनग्रुप कर लेते हैं। इसके बाद मैं इसकी सिलेक्शन कर रहा हूँ, इसकी सिलेक्शन कर रहा हूँ, इसको मैं ग्रुप कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मल्टीपल लाइंस हैं। मैं दोबारा से इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ और ये कुछ लाइन सेलेक्टेड हैं, इसको हम डिलीट कर लेते हैं। ठीक है जी, इसके बाद अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे कुछ anchor पॉइंट्स नज़र आएंगे। सो इन anchor पॉइंट्स की मदद से हम इस ऑब्जेक्ट को, इसकी जो शेप है उसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, इसमें मज़ीद anchor पॉइंट्स ऐड कर सकते हैं, इन anchor पॉइंट्स के एंगल्स को चेंज कर सकते हैं और अपने इस vector ऑब्जेक्ट का कलर चेंज कर सकते हैं।
ठीक है, ग्रे है, इसको हम यहाँ से एक दफ़ा नन करते हैं और दोबारा से इसको कलर असाइन करते हैं। सो, आप अपने vector ऑब्जेक्ट्स का कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसा कि आप किसी अपने सर्कल का, किसी भी टेक्स्ट का कलर चेंज करते हैं। ठीक है, तो हम कुछ और सिनेरियोज़ को डील करते हैं। मैं अपने गूगल क्रोम के ऊपर आता हूँ और यहाँ से जाके हम कुछ सिलोवेट्स डाउनलोड करते हैं। ठीक है जी, यहाँ से मैं इमेजेस ओपन कर लेता हूँ सिलोवेट्स की। So how to pronounce this word, ये सिलोवेट्स आप लोगों ने देख लिए कि they are actually very solid objects. ठीक है, प्लेन बैकग्राउंड है इनका और यूजुअली आपको ये ब्लैक कलर में ही मिलेंगे। अगर हम इसकी प्रोनाउंसिएशन देखें, सो आप लोगों ने इसको ऐसे ही प्रोनाउंस करना है, सिलोवेट। ठीक है, so you can click on this play button to know how to pronounce this word. So silhouette. ठीक है जी, हमने अपने सिलोवेट्स यहाँ पे सर्च किए। तो अब यहाँ पे आपको जितने भी सिलोवेट्स नज़र आ रहे हैं दे आर ऑल इमेजेस, और जितनी भी इमेजेस आपको इंटरनेट से मिलेंगी they are all raster objects, वो सारे के सारे पिक्सल से मिलके बने होंगे। सो, अगर आप कोई ऐसा पोस्टर डिज़ाइन कर रहे हैं, आप अपना कोई फॉर एग्जांपल कोई कोटेशन डिज़ाइन कर रहे हैं और आपको वहाँ पे कुछ सिमिलर ऑब्जेक्ट्स चाहिए जो कि आपने यूज़ करने हैं, फॉर एग्जांपल ये एक there there is a person who is praying, तो हम इस सिलुएट को, इस raster ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट करते हैं एक vector ऑब्जेक्ट के अंदर और इसके बाद इसको थोड़ा सा एडिट करके देखते हैं, इसके कलर को चेंज करके देखते हैं। So let's save image, desktop इसको सेव करते हैं। आ, ये हमें डॉट जे पेग या पी एन जी नहीं दे रहा, so let's try to change the extension और देखते हैं कि हम इसको ओपन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। So let's save the original file और इसको ओपन करके देखते हैं। नो, ओके जी, कोई और ट्राई करते हैं यहाँ से। लेट्स ट्राई दिस वन. ठीक है, इसको सेव इमेज एज करते हैं और ये हमें जेपीईजी में दे रहा है। So let's save the file और इसको अपने टूल में प्लेस करते हैं। सो मैं फाइल में जा रहा हूँ और यहाँ से जाके मैं इसको प्लेस कर लेता हूँ, इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसको मैं ड्रॉ कर लेता हूँ। ठीक है, तो ये हमारे पास एक raster ऑब्जेक्ट है, इसको जूम इन करके देख लेते हैं।
अगर आपको बिल्कुल जैसा कि raster ऑब्जेक्ट है वैसा ही आपको vector ऑब्जेक्ट चाहिए इन्हीं डिटेल्स के साथ, तो इसके लिए शर्त है कि आपकी इमेज क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसको image trace करके देखते हैं। सो इसने इसको कन्वर्ट कर दिया और इसके बाद हम इसको एक्सपैंड करते हैं, इसको अनग्रुप करते हैं, ठीक है। जिसका बैकग्राउंड है इसको हम लोग डिलीट कर देते हैं, we do not need it. इसके बाद देखते हैं कि इसमें और तो कोई ऐसा लेयर या कोई इसकी आउटलाइन तो नहीं है। So now we have actually converted our raster object to vector object. तो यहाँ पे अगर आप लोग जूम करें तो आपको कुछ शार्प इसके कॉर्नर्स नज़र आएंगे। सो अगर आप चाहते हैं कि इसके कॉर्नर्स थोड़े से स्मूथ होने चाहिए, सो हम यहाँ से डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेते हैं, इस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन कर लेते हैं, डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेते हैं और इस ऑब्जेक्ट को मूव करते हैं, ठीक है। इसके एंगल्स को थोड़ा सा चेंज करके देखते हैं, ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपको और कोई पॉइंट लगता है, for example this is the point, so इन पॉइंट्स को हम थोड़ा सा क्लिक करके बाहर की तरफ ले आते हैं। This method is not a suitable method. अभी हम कुछ और टूल्स देखेंगे तो फिर आपको लगेगा कि जो बाकी टूल्स हैं they are more suitable to do this kind of a task. अभी सिर्फ अंडरस्टैंड करने के लिए कि raster ऑब्जेक्ट को हमने कन्वर्ट किया vector ऑब्जेक्ट के अंदर और उसको हम किस तरह से एडिट कर सकते हैं। तो अब हम इसका कलर चेंज करना चाहते हैं, तो मैंने उस ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन की और इसके बाद हम कलर्स में जाके इसको कोई भी एक कलर असाइन कर सकते हैं। सो, अगर कुछ ऐसा होता है कि आपने उसको कलर असाइन किया और उसने आपके ऑब्जेक्ट को ग्रे कलर या कोई और कलरलेस कोई भी कलर असाइन नहीं किया, तो आप इसके फिल कलर को एक दफ़ा नन करें और इसको एक दफ़ा दोबारा से कलर असाइन करके देखें। अगर दोबारा से वो ग्रेज में जाता है या कोई भी कलर असाइन नहीं करता, सो दोबारा से उसको नन करें और दोबारा से उसको एक कलर असाइन करें। So this is how you can actually convert your raster objects to vector objects. इसके अलावा हम एक किसी कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट की तरफ जाते हैं या हम लो रेजोल्यूशन ऑब्जेक्ट्स को कन्वर्ट करके देखते हैं। सो, यहाँ पे मैं साइज़ सेलेक्ट कर लेता हूँ मीडियम, ठीक है। कोई स्मॉल ऑब्जेक्ट लेते हैं या ऐसा ऑब्जेक्ट जिसमें ज़्यादा डिटेल्स हैं। सो, देखते हैं जी ये वाला ऑब्जेक्ट कैसे कन्वर्ट होता है। सो, ये PNG है, Let's open this file in Adobe Illustrator. ठीक है जी, इसको प्लेस करते हैं, इसकी सिलेक्शन कर लेते हैं और इसको यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, अगर अब हम इस इमेज को देखें तो यहाँ पे आपको इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर मल्टीपल लाइंस भी नज़र आ रही हैं और यहाँ पे ज़्यादा डिटेल्स हैं। तो देखते हैं कि इन ऑब्जेक्ट्स को कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है और कौन सी ऑप्शन बेहतर है इस तरह के ऑब्जेक्ट्स को कन्वर्ट करने के लिए। सो, अगर मैं सिंपल जैसे कि image trace की ऑप्शन अभी तक हम यूज़ कर रहे थे, मैं सिर्फ image trace पे क्लिक करके देखता हूँ and let's see what are the results. तो अगर आप यहाँ पे इस डायनासोर के इन हाथों को देखें तो यहाँ पे आपको पता चलेगा कि लो रेजोल्यूशन इमेजेस बिल्कुल एज इट इज़ कन्वर्ट नहीं होती। मैं दोबारा से इस पे क्लिक कर रहा हूँ and there you can see कि देयर इज़ अ डिफरेंस। तो अगर बाकी ऑब्जेक्ट्स को भी देखें तो आपको एक मेजर डिफरेंस नज़र आएगा, जैसे कि ये जो इसके स्पाइक्स बने हुए हैं इनको भी देखते हैं कि सॉरी image trace पे क्लिक करते हैं। सो ये भी वैसा कन्वर्ट नहीं हुए जैसा कि रास्टर ऑब्जेक्ट में आपको नज़र आ रहे थे। ठीक है, कुछ और डिटेल्स को देखते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला जो एनिमल है, सो यहाँ पे भी आपको कुछ डिफरेंस नज़र आएगा। ठीक है, एक तो बाय डिफ़ॉल्ट image trace की ऑप्शन है। So let's try some other options. So silhouettes को ट्राई करते हैं। मे बी सिलोवेट्स आपको यहाँ पे ज़्यादा बेहतर रिजल्ट्स दे सकें, लेकिन जो इसके हाथ हैं they are totally disappeared. So this option is not good. You can try shades of grey, maybe इससे आपको अच्छा रिजल्ट मिले। The result is not very good. ठीक है जी, इसके अलावा आप समझते हैं कि maybe black and white logo से आपको अच्छा रिजल्ट मिले, नो। तो ये आपको बेहतर रिजल्ट इसलिए भी नहीं मिल रहा क्योंकि जो हमारी इमेज है this is not a very high quality image, और इसके बाद इसमें जो ऑब्जेक्ट्स का साइज़ है, ऑब्जेक्ट्स का साइज़ भी बहुत छोटा है और इसमें बड़ी स्मॉल डिटेल्स हैं। तो this option is good for the high quality image, और जहाँ पे आपको सिंपल ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे सॉलिड कलर्स के साथ, वहाँ पे आपको डिफरेंस जज करना इंतहाई मुश्किल है। So detailed images, low quality images के लिए ये वाला ऑप्शन बेहतर नहीं है। सो अगर आप यहाँ से अपने designs के लिए कोई इमेजेस यूज़ करना चाहते हैं, सो लुक फॉर समथिंग जिसमें कम डिटेल्स हों और सॉलिड कलर वाली जो ऑब्जेक्ट्स हैं, रास्टर ऑब्जेक्ट्स, वो ज़्यादा सूटेबल हैं इस ऑप्शन के लिए। So you can try out these things, और ये चीज़ें आपको बहुत जगह पे यूज़फुल होंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको कोई क्लाइंट uh, अपने डिज़ाइन एलिमेंट्स वगैरह शेयर करता है और वो कहता है कि I do not have the source file, आपको इसी इमेज को इसी इमेज को ही यूज़ करना है डिज़ाइन के अंदर। सो अगर तो उस इमेज का जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा है और उसमें एक सॉलिड कलर यूज़ हुआ हुआ है, so you can easily use this option to convert his design element to a vector object और उसके बाद आप उसको अपने डिज़ाइंस में यूज़ कर सकते हैं। So try out multiple images, try out different options और इस यहाँ से देखें कि कौन सी ऑप्शन आपके ऑब्जेक्ट के लिए बेहतर है। So give them a try. अपने इन ऑब्जेक्ट्स को बिजनेस कार्ड के ऊपर या अपनी कोटेशन डिज़ाइन के ऊपर यूज़ करने की कोशिश करें और देखें कि what are the results. See you in the next lesson. Thank you so much.